StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों I don't know आप में से कितने लोगों को याद है, पर 2020 में जब कोविड का दौर चल रहा था उस समय china के अंदर शटडाउन आया था और जो कई सारी समस्या देखने को मिली थी उसमें सबसे बड़ी समस्या थी कि आखिरकार मेडिसिन्स को कैसे बनाया जाए, क्योंकि मेडिसिन्स को बनाने के लिए चाहिए होता है Bulk Drugs, जिसको कहते हैं एपीआई, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट। अब इसको लेकर भारत ने बड़े स्तर पर काम किया है। लेट मी टेल यू, अभी अभी रिसेंटली यहां पर जो हेल्थ मिनिस्टर हैं भारत के, उन्होंने बताया है कि पिछले डेढ़ सालों में भारत ने स्टार्ट कर दिया है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ 38 एपीआईज, मतलब 38 प्रकार के जो Bulk Drugs होते हैं जिनका इस्तेमाल किया जाता है मेडिसिन बनाने में, वो भारत स्टार्ट कर चुका है मैन्युफैक्चर करना। तो इसी के बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा, जो जर्नी रही है भारत की 2020 से लेकर अभी तक, कैसे यहां पर स्कीम लाया गया, किस तरह से इंप्लीमेंट किया गया, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, आप में से जितने भी लोग UPSC 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं और एक ऐसा बैच चाहते हैं जिसके अंदर प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी हो जाए, तो 3 लाइव बैच स्टार्ट किया जा रहा है। जो भी लोग प्योर इंग्लिश में इंटरेस्टेड हैं, प्योर हिंदी या फिर इंग्लिश बैच, तो हमारे इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। सिंपली हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर यूज करिए कोड अंकित लाइव। इस कोड इस्तेमाल करने से आपको सबसे ज्यादा डिस्काउंट मिलता है। और ध्यान रखिएगा, ये बैच लेने के बाद आपको कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि पर्सनल मेंटरशिप, टेस्ट सीरीज सब कुछ आपको इन्हीं बैचेस के अंदर दे दिया जाता है। और इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले यह देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, बताया गया है यूनियन हेल्थ मिनिस्टर मानसुख मांडविया के द्वारा, और उनके द्वारा सैटरडे को एक स्पीच दिया जा रहा था, मैं आपको आगे बताऊंगा। और उसी के दौरान उन्होंने यह कहा कि under the production linked incentive scheme, आपको पता ही होगा पीएलआई को, पीएलआई जो स्कीम आया है वो कई सारे सेक्टर्स के लिए आया है, वो Bulk Drugs के लिए भी आया था। मैं आपको इसके बारे में भी डिटेल से बताऊंगा ये एपीआई होता क्या है, Bulk Drug का मतलब क्या है, लेकिन आप अभी के लिए समझिए 38 प्रकार के जो फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट होते हैं, एपीआई होते हैं, उसका मैन्युफैक्चरिंग पिछले डेढ़ साल के अंदर अंदर स्टार्ट हो गया। ऑल्दो भारत की कोशिश है कि 50 से ज्यादा प्रकार के जो Bulk Drugs होते हैं उसको बनाया जाए, लेकिन ये एक बड़ा सक्सेस है कि डेढ़ साल के अंदर अंदर 38 जो कि हम china से मंगाते थे, मतलब ये 38 जो Bulk Drugs हैं वो हम china के ऊपर पूरी तरह से डिपेंडेंट थे, उसको रोकने में कहीं ना कहीं भारत अब कामयाब हुआ है। यहां पर जो मानसुख मांडविया है, बेसिकली मैं आपको बता दूं, I I am Ahmedabad, Indian Institute of Management जो अहमदाबाद के अंदर है, वहां पर वो इनॉग्रल इवेंट के तौर पर स्पीच दे रहे थे जो हेल्थ केयर समिट चल रहा था। और उसी के दौरान उन्होंने यह भी कहा कि 2017 में भी आपको याद होगा कि china और भारत के बीच में स्टैंड ऑफ देखने को मिला था डोकलाम में, सिक्किम के पास जो डोकलाम आपको याद होगा वहां पर देखने को मिला था, और वहीं से कहीं ना कहीं भारत की शुरुआत हो गई थी इसको लेकर। देखिए, ऑल्दो हम ज्यादातर ये देखते हैं कि कोविड हो गया, साथ ही साथ जो डोक गलवान वैली वाला इंसिडेंट हुआ था, तो हमें ज्यादातर लगता है कि वो जो 2020 में इंसिडेंट हुए थे उसकी वजह से हम हुए हैं, ऐसा नहीं है। यहां पर उनका कहना था कि 2017 से ही जो डोकलाम वाला इशू हुआ था वहीं से हम सेल्फ रिलायंट होने की सोच रहे थे, क्योंकि प्रॉब्लम क्या है कि भारत 95% जो एपीआई है, मतलब हम जितना भी Bulk Drugs इंपोर्ट करते थे उसका 95% हम अकेले china से करते थे। सोच के देखिए, मतलब हम पूरी तरह से china के ऊपर डिपेंडेंट थे, तो उसके अंदर कमी लानी थी हमें। और इसी की वजह से वहां पर उनका यह भी कहना है जो हेल्थ मिनिस्टर हैं कि हमने पीएलआई स्कीम स्टार्ट किया, और ये पीएलआई स्कीम बेसिकली ये है कि 54 जो Bulk Drugs हैं उसको हम बाहर से ना मंगाकर भारत के अंदर ही मैन्युफैक्चर कर जाएं। और इसी के लिए उन्होंने कहा कि I am very happy to share that कि विद इन 1.5 ईयर हम 38 एपीआईज बनाने में कामयाब रहे हैं और हम आत्मनिर्भर भारत की तरफ बढ़ रहे हैं। वैसे मैं आपको बता दूं कि सरकार ने 15,000 करोड़ का जो पीएलआई स्कीम है ये फार्मास्यूटिकल सेक्टर के लिए सरकार ने निकाला था। अब क्वेश्चन ये है कि ये Bulk Drugs मैं बार बार आपसे कह रहा हूं, इसका मतलब क्या होता है। देखो सिंपल सा चीज है, कोई भी ड्रग बनाना है या फिर मेडिसिन बनानी है, उसका जो सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट होता है ना, जो सबसे इंपॉर्टेंट, बिना उसके मेडिसिन बन ही नहीं सकता, उसी को बेसिकली हम कहते हैं Bulk Drug. मतलब Bulk Drug ऐसी चीज होती है जो हमारे बॉडी में थेरापेटिक इफेक्ट लाती है, मतलब हमें हील करती है। वो नहीं होगा तो हम हील नहीं हो पाएंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल बताता हूं। पैरासीटामॉल, पैरासीटामॉल यूजुअली हम जाकर कहते हैं ना कि भाई पैरासीटामॉल दे दो मेडिकल शॉप पे, तो वो तो हम टैबलेट की बात करते हैं, लेकिन पैरासीटामॉल एक्चुअल में एक Bulk Drug है जो कि पेन के खिलाफ यहां पर लड़ता है। मतलब कि जैसे पैरासीटामॉल टैबलेट हो गया या फिर जैसे क्रोसिन हो गया, क्रोसिन में कई सारी चीजें होती हैं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है वो होता है पैरासीटामॉल। तो बेसिकली क्या है कि जो Bulk Drug होता है उसको बेसिकली एक बाइंडिंग एजेंट के साथ जोड़ दिया जाता है, ताकि यहां पर जो फिनिश्ड प्रोडक्ट है, टैबलेट हो गया, सिरप हो गया, किसी भी प्रकार की चीजें आप बना सकते हो उसको कन्वर्ट करके। लेकिन Bulk Drug जो है या फिर एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, दोनों एक ही चीज है, वो ये होता है। अब इसके अंदर एक और दो टर्म है जो आपको पता होना चाहिए, अगेन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, एक है केएसएम और दूसरा है डीआई। बेसिकली क्या है कि जो, जो Bulk Drug बनता है उसको भी तो बनाने के लिए कुछ ना कुछ रॉ मटेरियल चाहिए होता है, राइट। तो उसको भी कई सारे मल्टीपल रिएक्शन से भेजा जाता है, तब जाकर यहां पर बल्क, Bulk Drug तैयार होता है, ऐसे तो बन नहीं जाता। तो जो प्राइमरी केमिकल होता है Bulk Drug बनाने के लिए, जिसको कई सारे रिएक्शन से भेजा जाता है, वो जो प्राइमरी केमिकल है ना, उसको हम कहते हैं की स्टार्टिंग मटेरियल, केएसएम, मतलब जिससे शुरुआत होती है Bulk Drug बनाने की। और तब इसको कई सारे केमिकल रिएक्शन से भेजा जाता है और बीच में जो एक, एक ऐसा स्टेज आता है जहां पर एक कंपाउंड क्रिएट होता है, केमिकल कंपाउंड क्रिएट होता है, उसको हम कहते हैं ड्रग इंटरमीडियरीज, ठीक है। मतलब कि सबसे पहले किससे शुरुआत हुआ, केएसएम से शुरुआत हुआ, इसको कई सारे रिएक्शन से भेजा गया, तो बीच में एक, एक जो है जो कंपाउंड बना, इसको हम कहेंगे डीआई, दैट इज ड्रग इंटरमीडिएरी, और फिर उसको फर्दर प्रोसेस किया जाता है और तब जाकर बन जाता है Bulk Drug.
आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा किस तरह से ये बल्क ड्रग जो है क्रिएट होता है। तो ये केएसएम और डीआई ये भी आप ध्यान में रखिएगा। अब क्वेश्चन ये है कि भारत ने क्या किया बल्क ड्रग्स को प्रमोट करने के लिए। देखो वैसे मैं आपको बता दूं कि India has one of the largest pharmaceutical industry. क्यों आखिरकार हमें जरूरत है बल्क ड्रग बनाने के लिए? क्योंकि वॉल्यूम के टर्म्स में आप बात करोगे तो थर्ड लार्जेस्ट है भारत की जो Pharmaceutical Industry है पूरे दुनिया के अंदर। लेकिन इसमें जैसा कि मैं आपको स्टार्टिंग में बता रहा था, चाहे एपीआई है या फिर जो इसके रॉ मटेरियल होते हैं डीआई, केएसएम, ये जितने भी चीजें होती हैं वो हम लगभग लगभग पूरी तरह से china के ऊपर डिपेंडेंट थे। और स्पेशली कोविड के दौरान क्या हुआ था, यहां पर जो ड्रग मैन्युफैक्चरर्स हैं भारत के अंदर वो काफी सफर कर रहे थे, क्योंकि 2020 में जनवरी के महीने में स्टार्टिंग में आपको याद होगा china पूरी तरह से शटडाउन हो गया था, फैक्ट्रीज बंद हो गई थी, तो वहां से सप्लाई नहीं आ पा रहा था। तो जब तक उसकी सप्लाई भारत में नहीं आएगी तो हमारी जो इतनी बड़ी इंडस्ट्री है फार्मास्यूटिकल की वो कैसे यहां पर मेडिसिन बनाएगी। फिर इसके साथ साथ गलवान वैली वाला इंसिडेंट हो गया। तो ये सारी चीजें जो, जो थी, जो फैक्टर्स हैं, वो कहीं ना कहीं पुश किए भारत सरकार को कि हमें self-reliance की तरफ जाना चाहिए। और इसी को देखते हुए फाइनली जून के अंदर डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल ने अनाउंस कर दिया बल्क ड्रग्स पार्क स्कीम, मतलब कि बल्क ड्रग बनाने के लिए जो बड़े-बड़े लैंड होते हैं, जो पूरा पार्क होता है, वो क्रिएट किया जाएगा अलग-अलग राज्यों के अंदर। और मैं आपको बता दूं कि डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल ने ये जो स्कीम लॉन्च की, इसको देखते हुए 13 राज्यों ने, जी हां 13 स्टेट्स ने इंटरेस्ट दिखाया और उन्होंने कहा सेंट्रल गवर्नमेंट से कि हम चाहते हैं कि ये बल्क ड्रग पार्क्स हमारे राज्य के अंदर बने। लेकिन ऑब्वियसली बात है सबके लिए नहीं दिया जा सकता, क्योंकि 3000 करोड़ का ये इनिशियली फाइनेंशियल जो है सेंट्रल गवर्नमेंट दे रही थी। तो इसको देखते हुए 3 राज्य सेलेक्ट किए गए। कौन कौन से? गुजरात, हिमाचल प्रदेश एंड आंध्र प्रदेश। तो आज के डेट में आप देखोगे तो गुजरात, हिमाचल प्रदेश और आंध्र प्रदेश में ये जो बल्क ड्रग पार्क्स हैं उसका काम चल रहा है, कई जगह कंप्लीट हो गया है, वहां पर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं मैन्युफैक्चरिंग, जो बल्क ड्रग्स की मैंने बात की, तो इसको लेकर काम किया गया। अब ये जो पार्क होते हैं उसके अंदर कई अलग-अलग कंपनीज होती हैं, तो वो कंपनीज को बेसिकली पीएलआई स्कीम के अंदर लाया गया। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। पहले एक पार्क बनाया गया, किसी राज्य के अंदर एक बड़ा सा एरिया चुना गया जहां पर बहुत सारी कंपनीज काम कर सकेंगी, और फिर उस कंपनीज के लिए अलग से स्कीम लाया गया, और वो जो स्कीम लाया गया था वो पीएलआई स्कीम के लिए रखा गया। ठीक है, तो यहां पर यह बोला गया कि जो भी कंपनीज यहां पर पीएलआई स्कीम के अंदर आना चाहती हैं वो बेसिकली उनका नेटवर्थ 30% होना चाहिए ऑफ द प्रपोज्ड इन्वेस्टमेंट। मान लो कोई कंपनी है, वो कह रही है हम 100 करोड़ का यहां पर इन्वेस्टमेंट करेंगे, मतलब हम चाहते हैं कि 100 करोड़ का ये पूरा प्रोजेक्ट हो, ठीक है, तो उसके लिए सरकार ने कहा कि आपके पास कम से कम उसका 30% नेटवर्थ होना चाहिए, 30 करोड़ का नेटवर्थ होना चाहिए। और यहां पर सरकार यह भी कह रही थी कि 136 कंपनीज तक हम अलाउ करेंगे जो भी यहां पर बल्क ड्रग बनाना चाहती है। और कंपनीज को किस बेसिस पर चुना जाएगा बल्क ड्रग बनाने के लिए?
दो क्राइटेरिया थे मेन क्राइटेरिया। सबसे पहला क्राइटेरिया था कि सबसे कम दाम पर बल्क ड्रग कौन बना सकेगा, एक तो ये था। फिर दूसरा था कि कैपेसिटी कितनी होगी आपकी बल्क ड्रग बनाने की ऑफ their proposed plant. मतलब कोई कहेगा कि हम तो इतना सारा बल्क ड्रग बना सकते हैं, कोई कहेगा नहीं हम तो सिर्फ इतना ही क्विंटल बना सकते हैं, जो भी होगा I mean what ever quantity, तो वो क्राइटेरिया और साथ ही साथ जो सबसे कम दाम पर बना सके। तो इन दोनों क्राइटेरिया को देखते हुए यहां पर कंपनीज को चुना गया। और कंपनीज को बेनिफिट क्या होगा यहां पर आप देख सकते हो, 2023 से लेकर 2027 के बीच में जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको बीस परसेंट, ट्वेंटी परसेंट ऑफ their turnover वो सरकार खुद अपनी तरफ से देगी। मतलब 2023, 24, 25, 26, 27 ये पहले पांच साल में सरकार ये 20% उनके टर्नओवर का सरकार अपनी तरफ से जो है प्रोवाइड करेगी सब्सिडी के तौर पर। फिर 2027 से 2028 के बीच में 15% ऑफ their turnover यहां पर सरकार लौटाएगी और फिर 2028-29 में सरकार 5% का इंसेंटिव यहां पर उनको देगी। मतलब I hope कि आप देख रहे होंगे कि सरकार बेसिकली कंपनीज को इंसेंटिव प्रोवाइड कर रही है कि आप बल्क ड्रग बनाइए, उसका कुछ हिस्सा सब्सिडी के तौर पर हम अपनी तरफ से देंगे ताकि उनके लिए कॉस्टिंग कम आ जाए और हम चाइनीज कंपनी से फाइट कर सकें। और साथ ही साथ मैं आपको यह भी बता दूं, ये जो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं उनको बनाने का कॉस्ट लगभग 50 करोड़ से लेकर 400 करोड़ के बीच में आप कह सकते हैं कि इतना यहां पर लागत आने वाला है। और मैं आपको यह भी बता दूं, बड़ा इंटरेस्टिंग चीज कि डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल ने इसी साल के शुरुआत में लगभग फरवरी के महीने में लगभग 166 करोड़ रुपीस ऑलरेडी रिलीज कर दिया चार कंपनीज के लिए जिन्होंने ये बल्क ड्रग बनाया है। मतलब ये साफ दिखाता है कि बल्क ड्रग बनाने का, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट बनाने का बड़े तेजी से काम चल रहा है। और मानसुख मांडविया जब इसके बारे में बोल रहे थे अभी सैटरडे को आईआईएम अहमदाबाद में, तब उन्होंने कहा कि हम पूरे मेडिकल सेक्टर के अंदर आत्मनिर्भर की तरफ बढ़ना चाहते हैं, चाहे वो, अ, मेडिकल इंस्ट्रूमेंट हो गया वो भी हम बनाना चाहते हैं और उसको लेकर भी काम कर चल रहा है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि भारत में डॉक्टर्स की कमी ना हो, इसकी वजह से पिछले 9 सालों में जो नंबर ऑफ एमबीबीएस सीट्स हैं भारत के अंदर वो 52,000 से बढ़ाकर 1,07,000 किया गया है, मतलब डबल से भी ज्यादा किया गया है। और इस साल उन्होंने कहा कि हम 54 नए मेडिकल कॉलेजेस का भी अप्रूवल यहां पर दे रहे हैं। फिर वही इनका कहना था कि ये सारी जो जर्नी रही है ये एक प्रकार से हमें इंस्पायर करती है कि भारत के अंदर कोई ब्रेन शॉर्टेज की कमी नहीं है, मैन पावर की कमी नहीं है, बस कमी है तो इच्छा शक्ति की। अगर हम वो कर सकेंगे तो कहीं ना कहीं रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर अगर ज्यादा फोकस किया जाए तो भारत आगे बढ़ सकता है। और कंक्लूजन में देखिए दोस्तों, मैं यहां पर यही कहूंगा कि 2018-19 में सरकार ने लोकसभा में इंफॉर्म किया था कि भारत ने जो बल्क ड्रग्स है जो इंपोर्ट किया है china से, उसका वर्थ था लगभग 2.4 बिलियन डॉलर। तो सोच के आप देख सकते हो कि ये बल्क ड्रग्स बनाने का जो कार्यक्रम है पूरा भारत में अब स्टार्ट हो चुका है, एक बड़ा कदम है। आपका क्या सोचना है इसको लेकर कमेंट में जरूर बताइए। और जाने से पहले एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहां पर, क्योंकि हम मेडिकल की बात कर रहे हैं, क्या आप बता सकते हो जो अमृत कुंड, अमृत कुंड अगर आपको नहीं पता हो मैं आपको बता दूं, it deals with different exercises and practices for health.
तो बेसिकली क्या हुआ था कि अमृत कुंड को ट्रांसलेट किया गया था पर्शियन लैंग्वेज में। तो आपको बताना है पर्शियन में इसका क्या टाइटल दिया गया है अमृत कुंड का। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।